किसान साथियों, बाग की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि आपके पौधे कैसे हैं, उनकी गुणवत्ता कैसी है और आपने उन्हें किस प्रकार लगाया है। क्या आपकी जो ज़मीन है जिसमें आप बाग लगाने जा रहे हैं, क्या वो उसे एक्सेप्ट करने के लिए सही है? क्या उस ज़मीन में कोई बीमारी है और अगर है तो आपने उसका क्या इलाज किया है और अगर है तो आपने उसे कैसे पता किया है? किसान साथियों, सबसे अधिक मेरे पास जो फ़ोन आते हैं और जो मैसेज आते हैं वो पौधों के बारे में आते हैं। किसी का पौधा नहीं चलता है, किसी का आ, उसमें पीलापन हो जाता है, किसी का पौधा सूख जाता है और कुछ लोग तो जो उसमें अंतर्वर्तीय फसलें लगाते हैं उसमें बिल्कुल पानी में धान में भी उन्होंने पौधे लगा रखे हैं। किसान साथियों, मेरे पास विभिन्न प्रकार के पौधे हैं। मेरे पास चीकू का पौधा है, मेरे पास मौसमी का पौधा है, मेरे पास अनार का पौधा है, मेरे पास नींबू का पौधा है, मेरे पास एप्पल बेर का पौधा है, मेरे पास कटहल का पौधा है, मेरे पास बेल का पौधा है। इस प्रकार विभिन्न प्रकार के पौधे लगाए हुए हैं, लेकिन सबका लगाने का तरीका और उनकी जो प्राथमिक देखभाल है वो एक सी है। तो आज की वीडियो में मैं बात करूंगा कि अगर आप बाग लगाने जा रहे हैं तो उसमें किस प्रकार की तैयारी करें। हालांकि इस पर मैंने पहले एक सीरीज भी बनाई थी और एक लेख भी लिखा है, लेकिन आज की वीडियो केवल इस बात पर रहेगी कि पौधे की तैयारी खेत की कैसे करनी है और पौधा लगाने तक क्या कार्य करने हैं। इस पर मैंने एक चार पांच पेज का लेख भी लिखा है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए हुए लिंक से हमारी वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी बाग की सफलता निश्चित कर सकते हैं। किसान साथियों, थोड़ा वीडियो लंबा होगा, लेकिन मुझे सवाल करने से पहले ये सुनिश्चित करें कि आपने ये वीडियो पूरा देखा है, क्योंकि आपके सवाल से ही मुझे पता चल जाता है कि आपने वीडियो पूरा नहीं देखा है और आप जो सवाल पूछ रहे हैं उसका उत्तर मैं दे चुका हूं। किसान साथियों, जब भी हम खेत की तैयारी करते हैं तो किसी भी फसल को लेने से पहले उसका सोलराइजेशन अवश्य करें। यह है पहली बात। सोलराइजेशन का मतलब यह होता है कि पहली फसल लेने के बाद उसकी गहरी जुताई करें और गहरी जुताई कर उसको चार पाँच दिन धूप लगने दें। धूप लगने के बाद उसको खेत को अगर आवश्यकता हो तो समतल कर लें और समतल करने के बाद उसमें अच्छी खासी दो ट्रॉली प्रति एकड़ गोबर की सड़ी हुई खाद या एक ट्रॉली प्रति एकड़ वर्मी कंपोस्ट मिलाएं। इस वर्मी कंपोस्ट को जो मैंने बताया है, लेख में भी लिखा है, इसमें तीन चीजें अवश्य मल्टीप्लाई कर डालें। पहला है ट्राइकोडर्मा, दूसरा है स्यूडोमोनास फ्लोरोसेंस और तीसरा है बेसिलस सबटिलिस। इन तीनों को अलग अलग एक एक क्विंटल की ढेरी में छायादार स्थान पर इनको मल्टीप्लाई कर लें और उसमें पर्याप्त नमी बनाए रखें। पाँच दिन के बाद इन तीनों को मिलाएँ और जो आपने खेत में जो गोबर का खाद या वर्मी कंपोस्ट फैलाया है उसके ऊपर छिटका लगा दें। एक एकड़ के लिए मात्रा होगी एक किलो ट्राइकोडर्मा, एक किलो सुडोमोनास और एक किलो बेसिलस सबटिलिस। अगर आपके पास ज़्यादा है तो इसी प्रकार इसकी मात्रा बढ़ाइए। किसान साथियों, मल्टीप्लाई करने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है आपका जो कंपोस्ट, गोबर की खाद या आपका वर्मी कंपोस्ट। इसके अलावा किसी और चीज़ में मेहनत करें। जैसे ही आप खेत में इसको बखेरेंगे तो खेत में पानी दीजिए। और अगर आपके पास समय है, आप जुलाई अगस्त में लगाने जा रहे हैं तो उसमें हरी खाद अवश्य बोइए। हरी खाद बोने के लिए आपको जब वो 45 दिन की हो जाएगी, 45 दिन से बड़ी मत करिए, उसको खेत में क्रश कर दीजिए, यानी उसको अच्छी तरह मिला दीजिए और फिर उसमें पानी दीजिए। इसके बाद खेत की जुताई कर उसमें पाटा लगाइए और अपने खेत पर निशान लगाइए। अगर आप आयताकार विधि से पौधे लगा रहे हैं, यानी 20 बाई 10 पर लगा रहे हैं, तो जो लाइन से लाइन लाइन है वो पूरा उत्तर दक्षिण होनी चाहिए और पौधे पूर्व पश्चिम लगने चाहिए। अगर आप वर्गाकार लगा रहे हैं, यानी 15 बाई 15 या 20 बाई 20 लगा रहे हैं, तो आप कोई सी भी किसी भी तरफ की दूरी रख सकते हैं। किसान साथियों, इसके बाद गड्ढा खोदकर 2-3 दिन की धूप लगाइए और गड्ढा खोदने से पहले प्रत्येक गड्ढे के लिए आपको 5 किलो वर्मी कंपोस्ट यहाँ अवॉइड करिए, ये गोबर का खाद अवॉइड करिए, क्योंकि आपके खेत के उसके गड्ढे में वीड नहीं आएंगे, यानी जो खरपतवार के बीज है वो नहीं आएंगे। आप वर्मी कंपोस्ट लीजिए या बहुत अच्छा घर का बनाया हुआ जो छायादार स्थान पर हो, जिस पर पानी न लगा हो, धूप ना लगा हो, ऐसी जगह पर बनाया हुआ गोबर का खाद लीजिए। अगर गोबर का खाद लेते हैं तो 20 किलो होना चाहिए। अगर आपका वर्मी कंपोस्ट लेते हैं तो 5 किलो बहुत है। उसके साथ 2 किलो एनिमल मील या बोन मील जिसे कहते हैं हम, ये एक ऑर्गेनिक मैन्योर होता है जो सभी आवश्यक तत्वों और सूक्ष्म तत्वों की पूर्ति करता है। इसको लीजिए। प्रत्येक गड्ढे की मात्रा है ये जो मैं बता रहा हूँ। 100 ग्राम लीजिए इसमें सागरिका, और इसमें प्रति एकड़ के हिसाब से ये मात्रा आपकी 5 ग्राम भी हो सकती है, 10 ग्राम भी हो सकती है, 20 ग्राम भी हो सकती है। जहां से आप लेते हैं उससे पूछिए माइकोराइजा। तो कुछ जगह एक एकड़ में 5 किलो पड़ता है, तो अगर गड्ढे 200 हैं तो आपको उसमें कम कर लीजिए, उसी हिसाब से माइकोराइजा मिलाइए। इन सबको मिलाकर और जो आपने मल्टीप्लाई किया है ट्राइकोडर्मा सुडोमोनास बेसिलस, एक बार फिर मल्टीप्लाई कीजिए, उसको मिलाकर गड्ढे में भर दीजिए। और जब गड्ढे में भर देंगे तो गड्ढा थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा, आने दीजिए। गड्ढे के चारों तरफ वो बनाइए या पूरे खेत में पानी दीजिए या गड्ढे के चारों तरफ नाली बनाकर उस गड्ढे में कम से कम पाँच लीटर पानी दीजिए। तीन दिन बाद ये जो है आपका आ, तीन दिन बाद ये ऊपर से थोड़ा थोड़ा सफ़ेद हो जाएगा। उस समय क्या करना है अब मैं आपको बता किसान साथियों ये देखिए, ये हमने एक गड्ढा खोदा था, ये अभी चार पाँच दिन पहले हमने पेड़ लगाया है। ये गड्ढा खोदा था और ये मिट्टी नीचे बैठ गई थी, तो हमने थोड़ी सी मिट्टी ऊपर करी, ये देखिए ये अच्छी तरह से, और यहाँ पे इतनी ही जगह जितनी थैली थी गड्ढा कर उस थैली को निकाल दिया, जो प्लास्टिक की थैली थी उसको निकाल दिया, जो पन्नी थी, और फिर उसमें रखकर इसको अच्छी तरह से दबा दिया। जब हमने दबा दिया तो थोड़ी मिट्टी ऊपर भी हमने कर दी है, देखिए इतनी। तो यहाँ अगर पानी भरेगा तो इस तने को कोई नुकसान नहीं होगा। इस तरह से आप कम से कम चार इंच मिट्टी अवश्य ऊपर रखें। इसके बाद हमने क्या किया, इसमें दो जगह पर ये हमने एट के आकार की जो ये डंडी गाड़ी हमने यहाँ पर, डंडी जो थैली होती है, जो थैली का बाहरी किनारा है वहाँ पर गाड़ दी है और इसे दो जगह से सहारा देना है। अगर ग्राफ्ट वाला पौधा है तो ग्राफ्ट से तीन इंच नीचे देना है और ऊपर से भी तीन इंच नीचे देना है। इन दोनों को बांध दीजिए, पौधा सुरक्षित रहेगा और फिर इसमें पानी दीजिए। किसान साथियों, सबसे अधिक समस्या ये आती है कि आपने उसमें जो पानी देते हैं तो पानी पौधे के तने को लगता है और वहां पर पानी भर जाता है। तो ये सुनिश्चित करें कि पौधे के पास पानी नहीं पहुंचेगा, यानी उसके तने के पास नहीं पहुंचेगा, उससे कम से कम छः इंच दूर रहेगा। आप देखेंगे आपके पौधे बहुत सुरक्षित रहते हैं। दूसरी सावधानी क्या करनी है, जो डंडी लगाएंगे वो जो पौधे की थैली होती है, थैली यहाँ पर है तो डंडी यहाँ पर लगाएंगे, थैली और ये इसके बीच में यहाँ पर लगाएंगे, इसके पास नहीं लगाएंगे। तीसरी सावधानी क्या रखनी है कि जो आपने ग्राफ्ट वाला पौधा है, ग्राफ्ट हमेशा ऊपर रहनी चाहिए। जब पेड़ लगाएंगे तो ये अगर सतह है हमारी थैली की, तो ये सतह इस मिट्टी से थोड़ी ऊपर होनी चाहिए और यहाँ पर ऊपर मिट्टी उठाकर कर दीजिए। किसान साथियों, इसमें जो मेरा लेख है वो बहुत विस्तृत है और उसमें अच्छी तरह से समझाया गया है। आप उसे अपने पास रखिए, डाउनलोड कर लीजिए और पढ़िए। और मुझे लगता है कि मैंने आपके सभी प्रश्नों के उत्तर दे दिए। ध्यान रखिए, अभी तक मैंने कोई भी केमिकल नहीं किया है प्रयोग इसमें।
लेकिन मैं ये नहीं कहता कल आपको खाद डालना पड़ेगा या नहीं डालना पड़ेगा, वो बाद की बात होगी। लेकिन हमने पहले ज़मीन में जितने भी फंगस और जो हानिकारक कीटाणु हैं हमारे, हमने उन सबको ख़त्म कर दिया था, सोलराइजेशन से कर दिया था और हमने जो ये बायो कंट्रोल एजेंट इनसे कर दिया था और पौधों को हमने सभी जैविक पदार्थ दिए हैं और पौधे बहुत अच्छे चलेंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे अवश्य लिखें। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।